Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। सो, आज का हमारा टॉपिक क्या है? a closer look. किसके बारे में देखेंगे हम? बंगाल के बारे में देखेंगे। बंगाल सुना है, ऐसा तो हो नहीं सकता कि नहीं सुना हो, ठीक है। बंगाल के बारे में देखेंगे और इससे पहले जो करा है, हमने पढ़ा है, उसके बारे में थोड़ा सा रिवीजन करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है। पहले तो आप क्या कर दो, जो हमेशा का हमारा एक हमारा ट्रेडिशन है, ये तो इनके ट्रेडिशन तो हम पढ़ ही रहे, लेकिन जो एक मेरी परंपरा है, जो कस्टम है, मैं फॉलो करती हूँ और आपसे करवाती हूँ क्या, लाइक और शेयर की, ठीक है। क्या करवाती हूँ भाई? लाइक और शेयर करने के लिए मैं आप लोगों से कहती हूँ ना, तो फटाफट से लाइक शेयर कर दो, जल्दी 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 से। सो लास्ट क्लास में हमने किसके बारे में पढ़ा था? हम किसके बारे में पढ़े थे लास्ट क्लास में? पेंटिंग्स के बारे में, मिनिएचर पेंटिंग्स, जो उस वक्त की बड़ी फेमस पेंटिंग थी। अच्छा, मिनिएचर पेंटिंग का मतलब क्या था? जो स्मॉल साइज पेंटिंग्स, जो किसमें की जाती थी? वाटर कलर से, क्लोथ में, या हमने देखा था कि पेपर में भी की जाती थी। बट शुरू शुरू की जो पेंटिंग्स है यूजुअली वो किस में हुई थी? लीव्स में हुई थी, पाम लीव्स में, वुड में, है ना। मुगल्स के टाइम पे पेंटिंग का एक अच्छा बोलबाला, मतलब वो लोग बहुत पसंद करते थे, स्पेशल लोग ही इस पेंटिंग को देख पाते थे। धीरे धीरे जब मुगल एम्पायर डिक्लाइन हुआ तो ये जो आर्टिस्ट थे वो कहाँ चले गए? ये आर्टिस्ट चले गए भाई जो है हिमाचल साइड। फिर वहाँ पे जो नई पेंटिंग स्टाइल आई बसोली करके, फिर वो फेमस हुई। उसके बाद फिर नई जो पेंटिंग स्टाइल आई कांगड़ा पेंटिंग स्टाइल्स, क्लियर। तो धीरे धीरे मतलब हमने चीज़ें देखी कि कैसे कैसे चीज़ें अपग्रेड हुई, है ना। अलग अलग जगह जाके ये जो ट्रेडिशन था पेंटिंग का फैला, ठीक है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ओके, अब आज देखेंगे बंगाल के बारे में, the growth of a regional language. इससे पहले हमने क्या देखा था? हमने सबसे पहले देखा था जब हम पढ़ रहे थे, हमने हीरोइक हीरोइज्म के बारे में देखा ना, कि कैसे भाई कौन से एरिया में किसको क्या बोलते हैं। जैसे राजस्थान को राजपूताना बोलते थे, कौन? ब्रिटिशर्स। तो वहाँ की परंपराएं, ट्रेडिशन, उसको देखा। फिर उसके बाद हमने डांस का देखा था क्लासिकल, फिर उसके बाद हमने पेंटिंग्स का देखा। अभी हम देखेंगे कैसे रीजनल लैंग्वेज की ग्रोथ, कैसे ग्रोथ हुई रीजनल लैंग्वेज की। रीजनल लैंग्वेज हम बोलते हैं ना कि अरे राजस्थान की जो लैंग्वेज है राजस्थानी बोल रहे हैं, है ना, महाराष्ट्र की लैंग्वेज है मराठी बोल रहे हैं, रीजनल लैंग्वेज। वैसे हमारी जो लैंग्वेज है प्रॉपर हम बोलते हैं सब, हम लेके चलते हैं हिंदी, लेकिन रीजनल लैंग्वेज कि अरे उस एरिया की ना वहाँ की लैंग्वेज तो मारवाड़ी बोलते हैं, है ना, वहाँ के लोग तो भाई तमिल बोलते हैं, ठीक है।
As we saw at the outset, we often tend to identify regions in terms of the language spoken by the people. So, we assume that people in Bengal always spoke Bengali. जैसे कि हमने स्टार्टिंग में ही जब हम चैप्टर का इंट्रोडक्शन पढ़ रहे थे तो हम कह रहे थे कि किसी के बारे में भी जब हम जानते हैं, पहचानते हैं, उसको देखते हैं, अगर वो बोल रहा है बंगाली, है ना, बंगाली लैंग्वेज बोल रहा है तो हम बोलते हैं अरे वो बंगाल में, बंगाल का है, बंगाली होगा। अगर कोई पंजाबी लैंग्वेज बोल रहा है तो हम बोलते हैं पंजाब का होगा, पंजाबी है, यही बोलते हैं हम, है ना। सो वी अज्यूम, हम ये अज्यूम करते हैं कि अगर कोई पीपल बंगाल का है तो क्या बोलेंगे, ऑलवेज, हमेशा बंगाली बोलेंगे, यही हमारे माइंड में आता है। However, what is interesting is that while Bengali is now recognized as a language derived from Sanskrit, early Sanskrit texts mid-first millennium BCE suggest that people of Bengal did not speak Sanskritic languages. How then they, did the new language emerge? अब हमें बोल रहे हैं कि कैसे बंगाल की हम बात करें कि बंगाल का है अगर कोई, तो मतलब बंगाली बोल रहा है कोई, तो बंगाल में यही लैंग्वेज सब बोलते होंगे, ऐसा कह रहे हैं। हाउएवर, इसमें इंटरेस्टेड चीज़ क्या है is that while Bengali is now recognized as a language derived from Sanskrit, हम अभी क्या मानते हैं कि भाई जो बंगाली है लैंग्वेज वो कहाँ से आई, संस्कृत लैंग्वेज से आई। संस्कृत भी एक भाषा है, संस्कृत भाषा से आई है। अर्ली संस्कृतिक जो संस्कृत टेक्स्ट है mid first millennium BC suggest, जो संस्कृत टेक्स्ट है पुराना, वो क्या बताता है, जो पीपल है बंगाल के did not speak Sanskritic languages, जो बंगाल के पीपल हैं, जो लोग हैं, वो संस्कृतिक लैंग्वेजेस नहीं बोलते। जब वो लोग ये लैंग्वेज नहीं बोलते, हम कह रहे हैं बंगाली संस्कृत लैंग्वेज से आई है, डिराइव्ड हुई है, और हम ही हमें टेक्स्ट देखने को बोल रहे हैं कि ये लोग संस्कृत लैंग्वेज नहीं बोलते, then how did the new language emerge, तो कैसे नई लैंग्वेज इमर्ज हुई, ये हमें बताना है, ये क्वेश्चन है बेसिकली, ठीक है। चलो, from the fourth third centuries BCE commercial ties began to develop between Bengal and Magadh, South Bihar, which may have led to the growing influence of Sanskrit. अब लगभग फोर्थ और थर्ड सेंचुरीज की बात है, BCE, before common era, before common era यानी बीसी जो हम बिफोर क्राइस्ट बोलते हैं ना, कमर्शियल टाइज मतलब वो जो ट्रेडिशन ट्रेड के पर्पज से बाइंग सेलिंग किसके बीच में डेवलप हुई, बंगाल और मगध के बीच में। मगध का है साउथ बिहार, है ना, मगध और बंगाल के बीच में कमर्शियल ट्रेडिंग वगैरह मतलब ये शुरू हुई धीरे धीरे, which may have led to the growing influence of Sanskrit, जिसके कारण जो है संस्कृत का प्रभाव बढ़ा। During the 4th century, the Gupta ruler established political control over North Bengal and began to settle Brahmins in this area. Thus, the linguistic and cultural influence from the mid-Ganga Valley became stronger. In the 7th, 7th century, the Chinese traveler Xuanzang observed that languages related to Sanskrit were in use all over Bengal. कैसे कैसे चीज़ इमर्ज हुई हमें बता रहे हैं कि जब ट्रेड स्टार्ट हुआ किसके बीच में, मगध और बंगाल के बीच में फोर्थ और थर्ड और फोर्थ सेंचुरी में, तो ड्यूरिंग द फोर्थ सेंचुरी, जब फोर्थ सेंचुरी चल रही थी उस टाइम पे जो गुप्त रूलर थे उन्होंने क्या करा, उन्होंने अपना पूरी तरीके से राजनीतिक राजनीतिक कंट्रोल किस पर कर लिया, बंगाल में, नॉर्थ बंगाल में, मतलब इनकी टेरिटरी बन गई। अब जब इनकी टेरिटरी बन गई तो ये जो चाहे करें, तो इन्होंने क्या करा, began to settle Brahmans in this area. इस जो एरिया में ब्राह्मण सेटल होने लगे। ब्राह्मण यानी पंडित, और पंडित क्या करते हैं, संस्कृत लैंग्वेज उनको बहुत अच्छा नॉलेज होता है। दस द लिंग्विस्टिक यानी जो लैंग्वेज की बात हो रही है, और कल्चरल इन्फ्लुएंस, लिंग्विस्टिक लैंग्वेज का और कल्चर का जो प्रभाव है, influence from the mid Ganga valley became stronger. जो मिड गंगा वैली से जो एक इन्फ्लुएंस था, है ना, जो प्रभाव था किसका, लैंग्वेज का, कल्चर का, वो यहाँ पे पड़ने लग गया। In the seventh century the Chinese traveller, जो सेवन्थ सेंचुरी में चाइनीज ट्रैवलर हम बोलते हैं, ट्रैवलर वगैरह आते हैं फिर इस लिखते हैं अपनी किताबों में कहाँ गए, कहाँ उन्होंने क्या क्या चीज़ें देखी, तो ऐसे ट्रैवल ट्रैवलर थे Xuanzang observe that languages related to Sanskrit were in use all over Bengal. मतलब ऐसी भाषाएं जिसका रिलेशन, जिसका संबंध संस्कृत से था, वो लैंग्वेजेस जो है बंगाल में देखने को मिली। मतलब वहाँ बंगाल के लोग वो लैंग्वेजेस यूज़ करने लग गए, तो ये देखने को मिला। यानी संस्कृत धीरे धीरे मिक्स हो रही थी, उसका प्रभाव धीरे धीरे पड़ रहा था। हमने देखा ना लिंग्विस्टिक यानी लैंग्वेज का और कल्चर का प्रभाव, क्योंकि गुप्त रूलर थे उन्होंने जो है एस्टैब्लिश करा अपना कंट्रोल। अब वहाँ पे ब्राह्मण सेट हुए, ब्राह्मण सेटल हुए तो ब्राह्मण यानी प्रीस्ट यानी जो पंडित जिनकी हम बात करते हैं, यानी वो संस्कृत बोलते हैं, संस्कृत के बारे में जानते हैं। जब वो आए तो संस्कृत लैंग्वेज भी उनके साथ आएगी, तो धीरे धीरे वो फैलने लग गई, है ना, धीरे धीरे वहाँ के लोग वो उस चीज़ को जानने लग गए। तो ये इसका असर, संस्कृत लैंग्वेज का असर ये बंगाल में देखने को मिला। कौन बता रहे हैं, ट्रैवलर बता रहे हैं चाइना के स्वांग जैंग। ये क्या है, a page from a palm leaf manuscript of the earliest Bengali Ramayana. ये बंगाली रामायण जो है, बंगाली लैंग्वेज की जो रामायण है, उसका क्या है, पाम लीफ, ताड़ के पत्तों में मनुस्क्रिप्ट लिखी होगी ना। मनुस्क्रिप्ट क्या होती है, जो ऐसे हैंड रिटन स्क्रिप्ट होती है जो पाम लीफ में हम देख रहे हैं पत्तों में लिखी जाती है, ताड़ के पत्तों में इस तरीके से तो लिखी गई है। क्या है बंगाली रामायण। क्लियर, कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? आगे बढ़े, चल। From the eighth century Bengal become the centre of a regional kingdom under the Palas. अब चैप्टर टू में हमने पलास के बारे में भी सुना था, पालास के बारे में। तो एट्थ सेंचुरी में जो बंगाल है वो क्या बन गया था, रीजनल किंगडम बन गया था, एक रीजनल किंगडम बन गया था रीजन वाइज। किसके अंडर, पालास किंगडम के अंदर। जैसे किंगडम होते हैं ना राजपूत, चेरास, पांड्या, जैसी पलास किंगडम है। पलाश आप ये मत सोचो किसी का नाम है, ठीक है, पाल्स या पलास तरीके से बोलते हैं। Between the 14th and 16th centuries, Bengal was ruled by Sultan who were independent of the rulers in Delhi. Chapter 3 में हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में, दिल्ली सुल्तान के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा था। In 1586, when Akbar conquered Bengal, it formed the nucleus of the Bengal Suba. While Persian was the language of administration, Bengali developed as a regional language. अब धीरे धीरे कैसे बदलाव आ रहा है, कैसे कैसे इमर्ज हो रही है, हमने देखा यहाँ पे पहले तो संस्कृत मिक्स हुई, क्योंकि जो है गुप्त रूलर आए, उन्होंने कंट्रोल करा। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि एट सेंचुरी में यहाँ पे सेंटर बन गया रीजनल किंगडम किसका? पलास का। बिटवीन द फोर्टीन और सिक्सटीन सेंचुरी, चौदहवीं और सोलहवीं शताब्दी में जो बंगाल है उनको किसने रूल करा? सुल्तान आ गए, दिल्ली सुल्तान आ गए। Who were independent of the rulers in Delhi, है ना, जो भी कैसे थे, बड़े ही आज़ाद टाइप के थे, स्वतंत्र रूलर थे, है ना, दिल्ली के, तो वहाँ पे इनका यहाँ भी एरिया था। इन 1586 में व्हेन अकबर कॉन्क्वेर्ड बंगाल, अब 1586 में जब अकबर ने बंगाल को जीत लिया, कॉन्क्वेर कर लिया, इन्वेड कर लिया, it form the nucleus of the Bengal Suba. अब इनके सुबह वो बन जाते हैं ना, वो इस टाइप का अलग अलग वैसा पार्टी इस तरीके का बना लेते हैं एरिया वाइज, तो बंगाल एक सूबा बन गया। अब क्या था, पर्शियन जो लैंग्वेज थी एडमिनिस्ट्रेशन की, यानी ऑफिशियल काम की, कुछ भी ऐसे काम की, है ना, एडमिनिस्ट्रेशन की, प्रशासन की जो लैंग्वेज थी पर्शियन लैंग्वेज यूज की जाती थी। कौन सी लैंग्वेज यूज की जाती थी? पर्शियन लैंग्वेज यूज की जाती थी। अब लेकिन Bengali developed as a regional language, और बंगाली इस टाइम पे क्या थी? रीजनल लैंग्वेज, कि वहाँ के जो एरिया के लोग हैं जो वहाँ रहते हैं उस रीजन की लैंग्वेज बंगाली है, लेकिन वहाँ कोई भी ऐसा प्रशासन से रिलेटेड, राजपाट से रिलेटेड, है ना, जो है मुगल से रिलेटेड, मतलब उनके काम काज से रिलेटेड जो भी काम होगा वो पर्शियन लैंग्वेज में होगा। लेकिन वहाँ की जो रीजनल लैंग्वेज थी, जो लोग बोलते होंगे, एक दूसरे बात करते होंगे जिस लैंग्वेज, वो बंगाली थी। क्लियर? चलो। In fact, by the 15th century, the Bengali group of dialects came to be united by a common literary language based on the spoken language of the western part of the region now known as West Bengal. Thus, although Bengali is derived from Sanskrit, it passed through several stages of evolution. हमें क्या बोल रहे हैं, इनफैक्ट ये चीज़ भी देखी गई कि बाय द फिफ्टीन सेंचुरी, है ना, फिफ्टीन सेंचुरी जो बंगाली ग्रुप था, किसका, डायलेक्ट्स का, जो बंगाली ग्रुप ऑफ डायलेक्ट्स था, came to be united a common literary language. उन्होंने क्या करा, एक एक कॉमन एक कॉमन लैंग्वेज ऐसी तरीके की बनाई, उसमें यूनाइट हुए, जुड़े एक दूसरे से, based on the spoken language of the western part, कि भाई वेस्टर्न पार्ट में ये लैंग्वेज यूज की जाती है, बोली जाती है ना, उस रीजन की, जिस रीजन को अब क्या बोला जाता है, वेस्ट बंगाल, मतलब वहाँ पे जो है बंगाली लैंग्वेज बोली जा रही है, उस पार्ट में बंगाली लोग बोल रहे हैं, तो उसका एक अलग ही वो बना दिया जिसको अब हम बोलते हैं वेस्ट बंगाल। तो कौन सी लैंग्वेज वहाँ यूज हो रही है, Bengali. Thus, although Bengali is derived from Sanskrit, it passed through several stages of evolution. हम कह रहे हैं, शुरू में ही हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि जो बंगाली है कहाँ से इवॉल्व हुई, बंगाली इवॉल्व हुई संस्कृत लैंग्वेज से। It pass through several stages of evolution, लेकिन संस्कृत से आई, लेकिन धीरे धीरे स्टेज वाइज स्टेज वाइज उसमें बदलाव होते गए, चेंजेस होते गए, इवोल्यूशन होते गए, है ना। Also, wide range of non-Sanskrit words derived from a variety of sources including tribal languages, Persian and European languages have become a part of modern Bengali. धीरे धीरे इसमें और भी चीजें जुड़ गई। बंगाली थी, संस्कृत से ली गई थी, बदलाव आए क्योंकि नए नए राजा आते गए आते गए, चेंजेस होते गए। हमने देखा पहले पाल्स पलाज आए, उसके बाद दिल्ली सुल्तान आए, उसके बाद मुगल्स आए, तो चेंजेस हुए। अब चेंजेस होने के बाद A wide range of non Sanskrit word. अब ऐसे वर्ड जो नॉन संस्कृत, जो संस्कृत लैंग्वेज के नहीं थे, जैसे बहुत से अलग अलग सोर्सेज से डिराइव्ड किए गए, लिए गए, जैसे कहाँ से गए, ट्राइबल लैंग्वेज है ना, आदिवासियों की लैंग्वेज से ले लिए गए, पर्शियन लैंग्वेज से ले ली गई, यूरोपियन लैंग्वेजेस से ले लिया गया। तो जो अब मॉडर्न बंगाल की, जो मॉडर्न बंगाली है, जो आज के टाइम की बंगाली है ना, तो उसमें नॉन सांस्कृतिक वर्ड्स भी ऐड हैं, एडेड हैं, क्योंकि असर पड़ता है ना, चीज़ें मिक्स होती हैं, मिक्स होती जाती है धीरे धीरे, है ना। हमने शुरू में ही पढ़ा था ना कि ये जो हम देखते हैं, हमारा जो आज की जो हम प्रोडक्ट देखते हैं वो कैसा है, इंटरमिक्सिंग, क्योंकि सब कॉन्टिनेंट में बहुत मिक्सिंग हुई है, किसी ने किसी एरिया को हथिया लिया तो उसकी लैंग्वेज थोड़ी थोड़ी वहाँ बोलने लग गए, वहाँ की ट्रेडिशन का असर दूसरे एरिया में भी आ गया। अगर कोई राजा वहाँ उसने वो राज्य हासिल करा तो उसका जो परंपराएं थी, जो लैंग्वेज थी, धीरे धीरे उसका प्रभाव भी पड़ा, तो चीज़ें मिक्स्ड हैं। तो ऐसे ही जो मॉडर्न बंगाली है उसमें हमें नॉन सांस्कृतिक वर्ड भी देखने को मिलते हैं, जैसे हमने पर्शियन के कुछ वर्ड्स देखने को मिल जाएंगे, यूरोपियन लैंग्वेजेस के मिल जाएंगे, ट्राइबल लैंग्वेजेस के मिल जाएंगे। तो क्या हुआ, धीरे धीरे बंगाली कैसे हम बोले ना, ग्रोथ कैसे हुआ, कैसे उसका इवॉल्व हुई, चीज़ें बदली। क्लियर? चलो। Early Bengali literature may be divided into two categories, one indebted to Sanskrit and the other independent of it. अब हमें कह रहे हैं कि बंगाली जो लिटरेचर है, है ना, जो लिख, लिखा गया होगा, जिस उसमें लिखा गया होगा साहित्य जो हम बात कर रहे हैं, जो शुरू के, may be divided into two categories, उनको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता था। जैसे जो एक तो संस्कृत से आई गई है, दूसरा जो एक इंडिपेंडेंट है, and the other independent of it, जो दूसरी एक अलग ही इंडिपेंडेंट है। The first includes translation of the Sanskrit epics, the Mangal Kavyas, literally auspicious poems dealing with local deities, and Bhakti literature, such as the biographies of Chaitanya Deva, the leader of the Vaishnava Bhakti movement. Chapter 6 में ये हमने पढ़ा है। The second includes Nath literature, such as the songs of Mayanamati and Gopichandra, stories concerning the worship of Dharma Thakur and fairy tales, folk tales and ballads. अब हमें बता रहे हैं कि दोनों जो लिटरेचर वर्क है अलग अलग टाइप के, एक जो था हमने देखा था, एक कैसा लिया गया संस्कृत, दूसरा जिसमें संस्कृत से मतलब उससे इंडिपेंडेंट है, अलग है। पहला जो है उसमें क्या इंक्लूड होता है, उसमें जो है ट्रांसलेशन लिए गए किसके, संस्कृत एपिक्स को के ट्रांसलेशन लिए गए। जैसे किसका लिया गया, मंगल काव्या का, लिटरली ऑस्पिशियस पोएम्स, जिसमें बहुत ही शुभ, ऑस्पिशियस बोलते हैं ना कि अरे ये काम, ये जो ड्यूरेशन है बड़ा ही शुभ है, मंगल है, ऑस्पिशियस है, बहुत अच्छा। तो ऐसे ऑस्पिशियस जो है पोएम्स ली गई, बहुत प्यारी प्यारी कविताएं, है ना। और डीलिंग करी, और क्या था, लोकल डाइटीज़ के बारे में, जो लोकल जो भगवान को पूछते होंगे उनके बारे में, ठीक है। भक्ति लिटरेचर भी था इसमें, जिसमें जैसे बायोग्राफीज थी चैतन्य देवा की, है ना, जो लीडर थे वैष्णवा भक्ति मूवमेंट के, जिसके बारे में हमने चैप्टर सिक्स में बहुत अच्छे से पढ़ा है पूरा। यही तो था हमारा चैप्टर सिक्स, यही तो था ना bhakti movement, devotional path to divine chapter था ना हमारा। चलो, द सेकेंड इंक्लूड, सेकेंड जिसके बारे में बात करें जो इंडिपेंडेंट है उससे, includes Nath literature such as the song of Mayanmati Gopichandra, मतलब मयनवती के, है ना, और गोपीचंद्र के गाने इसमें इंक्लूड की गए। स्टोरीज कैसी, जो धर्म ठाकुर से रिलेटेड उनके बारे में, ठीक है, और फेरी टेल्स, परी वगैरह की कथाएं, कहानी, है ना, फोक टेल्स और बैलेट्स, ये सब लिए गए, ठीक है, दूसरे में। और पहले में हमने देखा जो ट्रांसलेशन है संस्कृत के वो लिए गए, ठीक है। तो बंगाली जो किसकी बात करें, जो अर्ली बंगाली साहित्य थे, लिटरेचर थे, उसमें कैसे कैसे क्या लिया गया वो हमें बताया गया है। क्लियर? चलो, Mayanmati, Gopichandra and Dharma Thakur. The Nath were ascetics who engaged in a variety of yogic practice. जो नाथ थे, जो नाथ बोल रहे हैं हमें, वो क्या थे? एस्केटिक्स थे, जो किस में एंगेज रहते थे? Variety of yogic practice. This particular song, which was often enacted, described how Mayanmati, a queen, encouraged her son Gopichandra to adopt the path of asceticism, asceticism in the face of a variety of obstacles. Dharma Thakur is a popular regional deity, often worshipped in the form of a stone or a piece of wood. है ना, मतलब उनकी जो माँ थी मयनमती, किसकी, गोपीचंद्र की, उन्होंने उनको गाइड करा कि आप किसका पाथ अपना, वो हो जाते ना वैसे इस तरीके के, जैसे अलग ही थलग योगा वोगा करें, मेडिटेशन कर रहे हैं, बिल्कुल ही जोगी बाबा इस, इस थोड़े से इस टाइप के हो जाते हैं। तो this particular song which was often enacted describe, जो सॉन्ग है उस क्या डिस्क्राइब करता है, किसके बारे में बताता है कि कैसे जो मयनमती है, एक रानी थी, ठीक है, उसने इनकरेज करा अपने बेटे गोपीचंद्र को, वो क्या अडॉप्ट कर ले, किसका path, asceticism, to face of a variety of obstacles, in the face of a variety of obstacles, क्योंकि भाई जो रुकावटें आती, दिक्कत, ऑब्स्टिकल्स हम बोलते हैं रुकावटें, तो भाई आप क्या करो भाई, इसका पाथ अपनाओ। जैसे हम बोलते हैं ना कि बाबा वगैरह, आप मेडिटेशन करो, योगा करो, आपका दिमाग शांत होगा, आप ज्ञान को प्राप्त करोगे, इस तरीके से। Dharma Thakur is a popular regional deity. Dharma Thakur क्या था, एक रीजनल डाइटी थे, पॉपुलर रीजनल डाइटी थे, often worshipped in the form of a stone और अ पीस ऑफ वुड, जिनकी पूजा कैसे की जाती थी भाई, पत्थर के फॉर्म में या एक लकड़ी के टुकड़े को उसको देख के उसके फॉर्म में उनकी पूजा की जाती थी, ठीक है। किसकी बात करें हम, धर्म ठाकुर की। चलो, the text belonging to the first category are easier to date. अब ये हमें बोल रहे हैं, ये, ये जो हम देख रहे हैं ना फर्स्ट सेकेंड, ये जो किस टाइप के, इसके बारे में बोल रहे हैं। The text belonging to the first category are easier to date as several manuscripts have been found indicating that they were composed between the late 15th and mid 18th century. Those belonging to the second category circulated orally and cannot be precisely dated. They were particularly popular in eastern Bengal where the influence of Brahmins was relatively weak. हमें कह रहे हैं कि जो फ़र्स्ट वाला जो संस्कृत ट्रांसलेशन से लिया गया है, वो वाला जो टेक्स्ट है फ़र्स्ट कैटेगरी का, वो ईजियर टू डेट, उसके बारे में ईजियर ही मतलब ईजियर ईजियर वे में हम उसके बारे में जान सकते हैं कब का है क्या है, उसकी जानकारी दे सकते हैं कितने पहले बनाया गया इस तरीके से। क्योंकि जो बहुत सी जो मनुस्क्रिप्ट्स हैं हैव बीन फाउंड इंडिकेटिंग, बहुत सी मनुस्क्रिप्ट्स में क्या बताया गया है, उसमें इंडिकेट करा गया, इन्फॉर्मेशन में दिया गया है that they were compose between the late fifteen और मिड एटीन सेंचुरी। क्योंकि मनुस्क्रिप्ट में मेंशन होगा ना कि ये जो है, जो पहला लिटरेरी वर्क है बंगाल का, ये कहाँ कब जो है इसको बनाया गया होगा, कंपोज किया गया फिफ्टीन और मिड एटीन सेंचुरी में, तो इसके बारे में हम बता सकते हैं कि भाई ये इस ड्यूरेशन का है। लेकिन जो सेकंड वाला है इसके बारे में नहीं बता सकते। क्यों? क्योंकि ये ओरली बताया गया, ये लिखा होता कि भाई इस टाइम का है, तो हम बोलते हैं ना कि रिटर्न फॉर्म में को, कोई भी चीज़, हम कुछ भी काम करते हैं, ऑफिशियल काम, स्कूल का काम, कुछ भी टीचर बोलती सिग्नेचर करा के लाओ अपने पेरेंट्स से, तो यानी पेरेंट्स से पढ़ा है आपका रिपोर्ट कार्ड है ना, जैसे टीचर बोले कि इतने मार्क्स आए तो तुम ऐसा नहीं कि बस मम्मी पापा को बताओ, सिग्नेचर करा के लाओ, यानी हाँ रिटर्न में कि उन्होंने पढ़ा है, एक प्रूफ मिल जाएगा, यानी प्रूफ वो चीज़ आप बाद में जान सकते हो कि हाँ भाई कभी इस चीज़ इस टाइम पे हुई होगी, है ना। तो रिटर्न फॉर्म में मनुस्क्रिप्ट में हमें मिलता है, यहाँ पे लिखा हुआ है तो हमें पता है। लेकिन जो सेकंड है, जो सेकंड कैटेगरी है, जो इंडिपेंडेंट है संस्कृत से, है ना, बंगाली की, बंगाल बंगाली वर्क की, वो ओरली और can not be precisely dated, वो ओरली ओरल फॉर्म में ऐसे बताई गई, बत, फैलाई गई है, लिखित में है ही नहीं। जो चीज़ ओरली बता दोगे तो उसका क्या है, वो कौन संभाल के रखेगा, जिसने सुना होगा वो अगर जिंदा है तो वो और ओरली बताएगा, लिख दिया तो बात अलग है भाई, संभाल के रखी जाएगी चीज़ें, ठीक है। They were particularly popular in eastern Bengal, और मतलब इनका कोई भी प्रॉपर प्रिसाइज डेट भी नहीं है कि भाई बता सके कि किस सेंचुरी की है। जैसे इसका हम कह रहे हैं ना कि ये फिफ्टीन और मिड एटीन सेंचुरी का था, लेकिन इसका हम नहीं बता पा रहे, ठीक है। They were particularly popular in eastern Bengal, ये कहाँ पॉपुलर थी? ईस्टर्न बंगाल में, where the influence of Brahmans was relatively weak, जहाँ पे जो ब्राह्मण्स का प्रभाव था वो क्या था, काफ़ी वीक था। क्लियर आया समझ में? अब जब ब्राह्मण का प्रभाव यहाँ पे वीक है, वो लोग यहाँ पे इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं है, तो संस्कृत से रिलेटेड क्या चीज़ें होंगी, कुछ नहीं हो पाएंगी ज़्यादा। क्लियर? चलो, सो, इसी के साथ जो हमारा टॉपिक है भाई क्लोजर लुक बंगाल के बारे में हम जान रहे थे, एंड होता है। आई होप आपको अच्छे समझ में आया होगा कि कैसे कैसे धीरे धीरे बंगाली लैंग्वेज इवॉल्व हुई, ठीक है। पहले क्लियरली था कि भाई संस्कृत से ली गई, लेकिन धीरे धीरे उसमें और भी जो नॉन संस्कृतिक लैंग्वेज है मिक्स्ड हुई, जो हमने बहुत अच्छे से देखा, जैसे पर्शियन है ना, European tribal language etcetera. So इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट से देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और हंड्रेड परसेंट फ्री अवेलेबल हैं। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.